यह आज शर्य है कि परिमान परिक्षण की भी आलोचना की गए पूछा गया जेश के सामने कौन सा खत्रा था मैं 1974 में सदन में था जब शर्यमति इंद्रा गांधी के नेतृत में परिमान परिक्षण किया गया था हमने उसका स्वागत किया था प्रतिपक्ष में थे फिर भी स्वागत किया था क्योंकि देश की रक्षा के लिए वो किया गया था उस समय कौन सा खत्रत है क्या आत्मरक्षा की तैयारी तभी होगी जब खत्रा होगा अगर तैयारी पहले से हो तो जो खत्रा अगर आने वाले तो खत्रा भी दूर हो जाएगा खत्रा अमल में नहीं आएगा और इसलिए हमने पर्माण परिक्षन करने का फैसला किया हमारे कायरकम कांगे उसमें लिखा हुआ है कोई छुपी हुँ बात नहीं थी कोई रहस्य नहीं था अध्यक्ष मोदे पर्माण परिक्षन के बारे में श्री चंदर शेखर जी ने कुछ विचार व्यक्त किये मुझे खेद है कि मैं उनके विचारों से सहमत रही हो सकता उनके उनके चिंतन की एक विशिश्च धारा है लेकिन पचास साल का हमारा अनुबो क्या बताता है क्या रक्षा के मामले में हमें आत्म निर्बर नहीं होना चाहिए कि वोले एक पड़ोसी नहीं हमारे अने एक पड़ोसी है इस समय यूर्प में क्या हो रहा है वो एक चेतावनी है प्रोकरन टू कोई आत्म श्लागा के लिए नहीं था कोई पुर्शार्थ के प्रक्षिकरन के लिए नहीं था लेकिन हमारी नीति है और मैं समझता हूँ ये देश की नीति रही है कि मिनिमम टिटरेंट होना चाहिए वो क्रेडिबल भी होना चाहिए इसलिए प्रक्षिकरन का फैसला किया गया उसके कारण कुछ कटनाई आएंगी हमें मालू था लेकिन देश उन कटनाईयों का सफलता पूरवक सामना करेगा ये भी हमको विश्वास था और ऐसा ही हुआ आर्थिक प्रचिबंद हमें आगे बढ़ने से नहीं रोक सके रक्षा संबंदी फैसले करने से हमें विरत नहीं कर सके लेकिन परीक्षण के साथ हमने ये भी ऐलान किया कि हम पर्माण हत्यारों का प्रयोक करने में पहल नहीं करेंगी हमने ये भी कहा कि जिनके पास पर्माण शस्त्र नहीं है हम उनके विरत नहीं का उप्योग नहीं करेंगी हमने परीक्षण बंद करने का भी ऐलान किया सच मुझ में पोखरण में हमें एक और परीक्षण कर सकते थी लेकिन जब हमें लगा कि वैज्यानिक तकादा पूरा हो गया है तो उस परीक्षण को हमने छोड़ दिया है टमी हत्यार रक्षा के लिए भी हो सकते युद्ध टालने के लिए उनका प्रेयोग हुआ है इतने वर्षों तक यूरॉप में शान्ती रही दो शिजरों में बटे हुए विश्व में युद्ध नहीं हुआ इसके मूल में कहीं ने कहीं ये बात थी कि शक्ति संतुलन है और इसलिए एक दूसरे को छेड़ने से बाज आना चाहिए डिटरेंट के पीछे यही परिकल्पना है इस पर सादा सारा सदन विचार करें इस बात की आवश्चक्ता है आ लो चना तो अगली दोकी भी हुई है और उस दिन बड़ा विचित्र तश्र पस्थित हुआ जब सबेरे हमने अकवारों में पड़ा कि हमारे एक पुराने मित्र ने हमारी एक पुरानी मित्र ने हमारे उपर दोशार ओपन किया कि हम दबाव में आ गए हैं इसलिए अगली टू का परीक्षण रोक दिया गया है और उसी समय परीक्षण हो चुका था और अगली शिखा अपने गंतव्य की ओर दोड रही थी अगर उस दिन हम परीक्षण न करते तो वो उनका वक्त है वे भ्रम पैदा कर सकता था विदेशों में भी भांति उत्पन कर सकता था अध्यक्ष मोद है तेरा महीने के अपने कारिकाल में कभी हमने अंतर राश्टी दबाव में आकर कोई फैसला नहीं किया नहमा अगे करें